Hello guys, welcome back my channel. ऐसे ही हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए। तो आप सभी लोगों का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, मेरे वीडियो को लाइक करना। और ये वाला वीडियो मेरा है, जैसे कि मैंने ये छोटी सी क्लिप बनाई थी अपनी बहन की शादी में जब उसने अपनी मेहंदी लगवाई थी अपने हाथों में, तो छोटा सा वीडियो मैंने बना लिया था, वही मैं आपके इसी वीडियो में ऐड किया है। और ये वीडियो आ, मेरा ये माई मैधर जो पूजा होती है ना, मैन जिसको बोलते हैं, शादी के एक दिन पहले, तो कैसे होता है गांव में माई मैधर और मैन, तो वही मैं आपके साथ शेयर की हूँ वीडियो। और उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, मेरे वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और कुछ इस तरह से उसने मेहंदी लगाई और पैरों में भी मेहंदी लगाई है। तो हाथों में आगे तो मेहंदी आपने देख ही लिया कितनी अच्छे से लगाई है, दूल्हा दुल्हन भी बने हुए थे, मतलब बहुत अच्छी मेहंदी लगी है उसके, और इतनी अच्छी रची भी है उसकी मेहंदी। तो इतने दिनों से मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल पा रहा था, मैं कोई भी वीडियो अपना एडिट नहीं कर पा रही थी, अपलोड नहीं कर पा रही थी। अब मुझे टाइम मिला है, मैं अपने घर भी आ गई हूँ, तो मैंने सोचा अब धीरे धीरे करके आप लोगों तक अपने वीडियो पहुँचाऊँ जितने भी मैंने बनाए हैं। और यहाँ पे शाम हो चुकी है और शुरू हो गया है मैन, जिसको माई मैदर भी बोलते हैं। और ये मेरी आजी हैं, सबसे छोटी हैं। हम लोगों के यहाँ दादी को आजी बोलते हैं और इनसे ही शुरुआत हो रही है, क्योंकि बड़े बुजुर्ग बुजुर्ग में यही अब हैं हमारे साथ, और हमारी आजी बहुत अच्छी हैं, तो इन्हीं से शुरुआत हो रही है। और उधर बगल में पंडित जी बैठे हुए हैं, तो आजी पहले सारी पूजा करेंगी, जितना उनको करना है पंडित जी बताते जा रहे हैं वो करती जा रही हैं। और उसके बाद उनके बाद से फिर सभी लोग आके सिलबट्टा रखा हुआ है, दाल उड़द की रखी है, उसको ही पूजा करेंगे। मतलब कलश को पूजा करके उसको दाल को पीसना है सिलबट्टे पर, तो और सिलबट्टे को बिल्कुल भी हाथ से नहीं छोड़ना है। <laughs> तो एक दो बार मैंने भी किया है, दो तीन बार मैंने किया है शायद अपने ससुराल में, तो अच्छा लगता है <laughs> बहुत अच्छा लगता है। तो वहाँ पे गाने भी हो रहे थे, लेकिन मैंने आपको नहीं सुनवाया है। और यहाँ पे सबसे बड़े से शुरुआत होने लगती है, आजी के बाद से जो सबसे बड़े बहू में होती हैं वो शुरुआत कर देती हैं। तो ऐसे ही धीरे धीरे सब लोगों ने आ, किया है। और जब तक दूसरे कोई दूसरा कोई पकड़ ना ले सिलबट्टे को, तब तक सिलबट्टे को छोड़ना नहीं चाहिए।
तो यहाँ पे थोड़ी सी मजाकें भी होती रहती हैं तो बहुत अच्छा लगता है सच में। तो हम लोगों के यहाँ गांव में कुछ ऐसे होते हैं maimaidhar, जिसको मैन भी आप सभी लोग बोलते हैं। आप किधर क्या बोलते हैं? अगर आपके इधर और कुछ बोलते हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारे इधर तो यही बोलते हैं। और यहाँ पे मैं साइड पे खड़ी हुई हूँ और <laughs> तो उसमें मेरा थोड़ा सा वीडियो मेरा भी बन गया है। तो यहाँ पे ये मेरा घर है, कुछ ऐसा इस तरह से है। मेरे घर में चार घर थे, लेकिन अब इतने समय कोई नहीं है, मतलब सभी लोगों ने अपना बाहर घर बनवा लिया है। तो इस घर में सिर्फ हम ही लोग, मेरा परिवार ही अकेला है। और ये जो पूजा, ये जो maimaidhar हो रहे हैं ना, ये मेरा ख़ानदान बहुत बड़ा है, मतलब हमारा पांडे परिवार बहुत बड़ा है। तो यहाँ पे पूरा आंगन हमारा भर जाता है। तो अभी लोग, अभी कई लोग आ रही हैं, अभी आती जा रही हैं। तो चाची लोग भी बहुत हैं हमारी, इसीलिए घर ही में इतने सारे लोग हो जाते हैं, तो अच्छा लगता है। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अब सारा मतलब सभी लोगों ने कर दिया है। अब मेरी दो भाभी ये बैठी हुई हैं, तो एक तो उनसे बड़ी थी तो उन्होंने कर दिया। अब रेड साड़ी वाली जो वो हैं सबसे छोटी हैं, तो अब वो कर रही हैं। तो उन्हीं को सबसे छोटी वो बची है ना, तो उनके बाद अब कोई नहीं है, तो वही पूरी पूजा करके वहाँ पे समाप्त कर देंगी पूजा maimaidhar। और आप देखते जाइए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। कुछ गांव में इस तरह से होता है maimaidhar। और ये जो दाल पीसी जा रही है ना, फिर इसको क्या करते हैं कि इसकी माई बनती है, मतलब जो पकौड़ी जैसी बनाई जाती है ना, उसको माई बोलते हैं। उसी मंडप के नीचे ही बनता है। अभी सब पूरा वीडियो मैंने बनाया है तो आपके आपके साथ शेयर किया है। और <laughs> कुछ बोलने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि काफ़ी समय हो गया <laughs> गांव से आए हुए थे, तो जब काफ़ी समय हो जाता है ना, थोड़ा सा बोलने में थोड़ा सा फ़र्क पड़ जाता है। और वहाँ गांव में तो बिल्कुल भी हमें टाइम ही नहीं मिल पा रहा था, सच में अपना फ़ोन उठाने का भी टाइम नहीं मिल पा रहा है। तो यहाँ पे जो प्रहलाद है ना, प्रहलाद मूसर को प्रहलाद बोलते हैं हम लोगों के इधर पूजा में, तो उस उन्होंने उसकी पूजा हो गई है। अब सभी लोग एक एक चीज़ उठा लेंगे, मतलब जितने वहाँ पे जितनी सामान रखी हुई है तो एक एक चीज़ें उठाएंगे सभी लोग और घूमते हुए मंडप को अंदर की तरफ जाएंगी, जहाँ पे पूजा होगी अंदर घर के अंदर। तो यहाँ पे मैं कैमरा लेके अंदर जा रही हूँ और आप भी मेरा घर देख लीजिएगा, गांव का छोटा सा घर है। तो यहाँ पे बाहर से सभी लोग हैं, मेरी मम्मी आ गई हैं कुछ देखने कहाँ पे क्या रखना है <laughs> तो यही बताने के लिए आई थी और फिर चली गई हैं वो। तो सभी लोग मंडप को घूमते हुए आएंगे।
और घूमते हुए अंदर आएँगे एक एक सामान लेकर और फिर यहाँ पे रख देंगे और फिर इसकी पूजा होगी। तो सबसे पहले वही छोटी वाली भाभी आई हैं प्रहलाद को लेके। तो हम लोगों के यहाँ बहुत मजाकें भी होती हैं अच्छा लगता है। और फिर सभी लोगों देखो एक एक चीज़ लेके आए हैं वहाँ से। सभी लोगों को लाना रहता है। सभी लोग यहाँ पे रखा, कोई सिलबट्टा भी लेके आए हैं, कोई कुछ कोई कुछ। तो सब चाची हैं हमारी, कुछ भाभियाँ हैं। तो यहाँ पे कुछ ऐसे रख दिया गया है, अब यहाँ पे पूजा होगी। तो वही मैं आपके साथ शेयर किया है। अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना। आप लोगों के कमेंट बहुत अच्छे लगते हैं। तो अब सभी लोगों को मम्मी लड्डू बांट रही हैं मतलब दे, सभी लोगों को दे रही हैं, जो दिया जाता है ना। हम लोगों के उसको बुलौआ बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं बताइएगा ज़रूर। तो जो जो लोग बुलौआ में आए हैं तो उनको लड्डू और पैसा दिया जा रहा है। और मेरी दीदी भी बगल में खड़ी हैं मम्मी के, वही वो बांट रही हैं, मेरी मम्मी भी। तो सभी लोग दे रही हैं। और उसके बाद ये मंडप के नीचे पूजा हो गई। अब यहाँ पे मैंने गैस और सिलेंडर रख दिया है, चूल्हा मतलब। आ, तो यहाँ पे जो आजी हैं हमारी वो बनाएंगी माई, इसको माई बोलते हैं, मतलब दाल की पकौड़ी है लेकिन माई बोलते हैं। और फिर जो चावल है ना, ये चावल बहुत अच्छे लगते हैं खाने में, सच में बहुत टेस्टी चावल लगते हैं। तो इसी को वो पकाएंगी। और ये माई बना ली है, अब इसकी करेंगी पूजा अंदर जाके वहीं पे। और कुछ इस तरह से। तो हमारी आजी अभी भी बहुत काम करती हैं, इतनी उम्र हो गई है फिर भी। और अच्छा लगता है ना, कोई जब बड़ा बूढ़ा होता है साथ में, कितना अच्छा लगता है ना। तो सच में घर में रौनक रहती है। और हमें हमारी अम्मा की याद आ गई, मतलब मुझे मेरी दादी की और बाबा की सबकी याद आ गई। तब तो मंडप के नीचे सभी लोगों की याद आई थी, बड़ा अच्छा लगता था। पहले घर पूरा भर जाता था सच में। तो यहाँ पे पूजा बना रही हैं आजी, जो वो देव नहीं बनते हैं यहाँ पे, माई जिसको बोलते हैं, माई या देव कुछ ऐसे ही बोलते हैं। तो यहाँ पे बना रही हैं, कुछ ऐसे ही बनते हैं। आपके यहाँ भी अगर ऐसे बनते हो तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर। तो कुछ इस तरीके से बना रही हैं।
और ये जो बनना है ना, ये उससे बनना है जो गेरू नहीं आता है ना आ, हम लोगों के यहाँ तो गेरू ही बोलते हैं, जो रेड कलर का आता है गेरू, जो गोबर में डाल के उसको लीपते भी हैं घर घर को, तो इसको गेरू ही बोलते हैं, उसी से बनाया जा रहा है। और बगल में वो उसका चावल का घोल भी रखा हुआ है, जिसको हम लोगों के यहाँ ऐपन बोलते हैं। अच्छा, हम लोगों के यहाँ जो बोलते हैं ना, हम आपके साथ वही हम भी बोलते हैं। ऐसा नहीं है कि हम यहाँ कुछ और बोलते हैं तो हम आपको कुछ और बताएं, ऐसा नहीं। जो जैसे मतलब हम लोगों के इधर होता है हम वही आपके साथ शेयर करते हैं और बोलते भी हैं। तो कुछ इस प्रकार मेरी आजी ने बनाया। और ये हो गए देव, मतलब देव जैसे घर के देव नहीं होते हैं, पूजा वूजा करते हैं सब, पुरखा जो होते हैं, जिनको बड़े बुजुर्ग लोग थे जो अब नहीं हैं, सब उन्हीं की पूजा होती है, समझ लो उन्हीं के आशीर्वाद से ही सब कुछ है, तो उन्हीं की पूजा होती है। और यहाँ पे वही जो पकौड़ी बनाई थी ना, उनको पानी पहले चढ़ाया, फिर पकौड़ी भी उनके ऊपर मतलब पकौड़ी भी खिलाया, भोग लगाया। और और उनको एक वाइट कपड़े से उनको ढक देते हैं कि कोई देखे ना, कुछ ऐसे ही करती हैं। तो काफ़ी बड़ा कपड़ा था तो वही मैंने कपड़े को कटिंग की। तो उसको चिपकाना रहता है कि कपड़ा अच्छे से चिपक जाए, तो वो काफ़ी दिन तक ऐसे ही रहेगा वो। और शादी के माहौल में सच में एक फ़ोटो खींचने का भी टाइम नहीं था हमारे पास, मतलब फ़ोन उठाने का बिल्कुल हाथ में टाइम ही नहीं था, मन भी नहीं कर रहा था कि थोड़ा सा समय मिलता भी था तो इतने लोग थे, बैठ के बातें करना बड़ा अच्छा लगता है, तो बिल्कुल भी टाइम ही नहीं मिल पाया। तो कैसा लगा मेरा पूरा वीडियो आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। हमारा वीडियो यहीं पे समाप्त हो जाएगा और अच्छा लगे तो प्लीज़ शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, मेरे वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपके इधर कैसा होता है तो वो भी आप बताइएगा। तो फिर मैं रखती हूँ, नमस्ते, बाय बाय।